C.I.A थाना प्रभारी विश्व गौरब ने बताया कि गाउं धती निवासी जगास सिंग की गज़ 27 अगस्त की शाम को गाउं के समीब कुछ लोगों ने गोलियों से भून कर हत्या कर दी थी जिस मामले में सदर थाना पुलिस ने मिर्तक के पिता चंद्रिपाल की शिकायत पर 14 नाम ज़द आरूपियों के खिलाप मामला दर्श किया था जिसके जांस परताल करने के लिए C.I.A टीम को दी गई टीम में शामिल अधिकायों ने आरूपियों को गदो सितंबर की शाम को गाउन धतीर मोड प्रेथला के पास सिग रफतार किया है पुलिस के अनुसार हत्या का कारण मार पीट की रंजिश बताया गया है मिर्तक जगस सिंग भी अपरादिक किस्म का वेक्ती था जिसने लग भग तीन चार महापूर प्रेम उफ पुसी के माता पितावा भाई महिश के साथ मार पीट की थी जिसमें जगस सिंग पर भी मामला दर्श था और वहे फरार चल रहा था इसी दोरान यह भी खुलासा हुआ कि जगस सिंग ने लाल मनी उफ लालू के भाई नरेंदर उफ सोनों के साथ भी मार पीट की और उसे बेचत किया था वहें जगस सिंग इन आरूपियों को गोली से मानने की धमकी भी दे रहा था इसी की रंजिश के चलते आरूपियों ने गस 27 अगत्त की शाम को गाउं के समीब जगस सिंग को घेर कर गोलियों से भून दिया पीडित की शिकायत पर चौधा नाम जथ आरूपियों के खिलाप मामला दर्श किया गया था फिलाल शे आरूपिय गरफतार का लिए गए है बागी आरूपियों के जाज़ परताल की चार ही है अपने बेटे की अध्या के बामले में जिसमें चोध्य वक्तियों के नाम दिये थे जिसमें से हमने कल शाम को छेया दियों को गरफतार किया है जिनके नाम पुसी और प्रेम, लालमली और फलालू, रोहित और ज्यू, जितंदर और जीतू, करमबीर और सौनू, नरेश और किर्शन को प्रिथला मोड से धतील मोड से प्रिथला से रफतार किया है कुछ बरामदी की है जिए अभी आज इन्हें कोट में पेश किया जाएगा, कोट में पेश करने पाद रिमान दे लेके इन से बरामदी की जाएगी, जो पूस्ताच के दौलान ने ने कुछ हत्यार बताए है, जिनकी पराजमती आज सीगर ही कर लीजाएगा हत्या कारण क्या बताए है, हत्या के कारण ये बताए है कि जो प्रेम और पुस्सी है, कुछ दिन पहले इसके माबाप वे इसके भाई को इसने पीटा था, जगत ने, जिसके संबंद में एक एफ यार भी थाना सदर में दर्ज है, और दूसरा लालमनी और लालू के भाई क नरंदर्व सुन्नी को पीटा था है नोने, तो यही कारण है, जो नोने इस पर और इन्होंने पूस्ताज पर बताए है कि बीच में इन्हें धमकी भी दीती